Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन प्रॉब्लम जिससे बड़े ही लोग परेशान रहते हैं, वो है हेयर फॉल प्रॉब्लम, बाल झड़ने की समस्या। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की जानकारी आपको समय-समय पे मिलती रहे। दोस्तों, हेयर फॉल एक ऐसी समस्या है जिससे आदमी बड़ा ही मानसिक रूप से भी परेशान होता है। आज हम जानेंगे क्यों बाल झड़ते हैं, उसका क्या कारण है। बट अपने को आगे ये सब जानकारी जानने से पहले कुछ इम्पोर्टेंट जो अपने तथ्य हैं बालों से रिलेटेड, वो अपने को जानना ज़रूरी है। दोस्तों, ह्यूमन बीइंग का जो स्कैल्प होता है उसमें जो अपने हेयर्स होते हैं, जो है टर्मिनल जो हेयर्स जो होते हैं, वो करीब एक लाख टोटल जो है वो हेयर्स होते हैं। और आपको जान के ये हास्य होगा कि हंड्रेड हेयर्स, अगर सौ हेयर्स अगर फॉल होते हैं, that is a normal phenomena. जब तक आपका जो है वो एक नॉर्मल हेयर फॉल है। और हेयर फॉल जो है वो यूजुअली जो है बॉयज़ में अर्ली होता है, गर्ल्स में लेट होता है। यानी मेल में 20 अराउंड ईयर पे बहुत बार हेयर फॉल स्टार्ट हो जाता है, बट इन फीमेल में अराउंड द 40% 60 ईयर के बाद में जो है वो हेयर फॉल स्टार्ट होता है। मेल में पहले क्यों होता है, फीमेल में लेट क्यों होता है? दोस्तों, इसका एक वैलिड रीज़न होता है। मेल पेशेंट के अंदर जो है अपने एक, एक एंड्रोजन के जो ये रिसेप्टर हैं वो ज़्यादा होते हैं, फीमेल में कम होते हैं। उसके कारण फीमेल के अंदर जो हेयर फॉल है वो कम होता है, क्योंकि उनमें जो है वो जो टेस्टोस्टेरोन जिसका रीजन है, क्योंकि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो एक डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन हार्मोन में कन्वर्ट होता है, इसका एक एंजाइम होता है अल्फा रिडक्टेज, तो वो हार्मोन के जो रिसेप्टर हैं वो फीमेल में कम होते हैं, जिसके कारण वो एक्ट नहीं हो पाता और टेस्टोस्टेरोन का कन्वर्जन है फीमेल में एस्ट्रोडियोल हार्मोन में कन्वर्ट हो जाता है, इसके कारण उनमें कम होता है हेयर फॉल। दोस्तों, सेकंड इम्पोर्टेंट रीजन है what is the causes of the hair fall. हर आदमी जानना चाहता है क्या कारण है हेयर फॉल के। दोस्तों, अगर हम हेयर फॉल को जो है एक ब्रॉडली टू कैटेगरी में डिवाइड करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग उसके रीजन जानते हैं। लाइक हेयर फॉल में दो कैटेगरी है, one is scarring alopecia and another is a non scarring alopecia. Alopecia that means hair fall जो है उसको एलोपीशिया बोलते हैं। अब स्कारिंग एलोपीशिया that means जो अपना हेयर का जो पार्ट है, जो मेडुला पार्ट है, जो बल्ब का जो फोलिकल्स है हेयर का, क्योंकि हेयर्स का जो तीन पार्ट होते हैं, जो ऊपर ही ऊपर का पार्ट होता है उसको अपन जो है इन्फंडिबुलम बोलते हैं, नीचे वाले पार्ट को इस्तमस और लास्ट वाले को जो है फोलिकल्स, जिसके अंदर अपना जो है मिलेनिन और वो जो है उसका मैट्रिक्स वगैरह सब चीज़ें हेयर को न्यूट्रिशन देने के लिए जो होता है। तो बेसिकली क्या है कि जो नीचे का जो लोअर पार्ट है उसमें इन्फेक्शन होता है, उसको जो हेयर फॉल होता है वो सिकाट्राइकल हेयर फॉल होता है। तो इन्फेक्शन के कारण जो हेयर लॉस होता है that is the cicatrizing alopecia. दूसरी एक कैटेगरी है दोस्तों जिसमें हेयर लॉस होता है, वो है नॉन सिकाट्राइकल एलोपीशिया। इसमें बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, तीन या चार कैटेगरीज होती हैं जिनमें अलग-अलग जिसका रीजन है। क्योंकि जो अपना बाल है, अपना जो हेयर्स है, उसकी क्या है, तीन स्टेज होती हैं ग्रोथ की, एनाजेन, कैटाजेन और टीलोजेन। तो जो एनाजेन हेयर फॉल की जो कंडीशन होती है, जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में एनाजेन इफ्लूवियम बोलते हैं, उसमें जो हेयर फॉल जो बेसिकली होता है वो कुछ रीजन होते हैं, जैसे पोस्ट कीमोथेरेपी, जैसे कैंसर की जो सर्जरीज होती हैं और उसके बाद में जो है कीमोथेरेपी या पेशेंट्स को जो रेडियोथेरेपी लगती है, उसके कारण जो होता है उसको एनागेन इफ्लूवियम बोलते हैं। उसके बाद में एक कैटेगरी होती है जिसमें सडन जो है आपके मैसिव हेयर, आपके जो हेयर लॉस होते हैं उसको टीलोगेन इफ्लूवियम बोलते हैं। उसका जो रीज़न है वो है आपका जो है स्ट्रेस और ड्रग्स और हार्मोन्स। दोस्तों आपका इमोशनल स्ट्रेस हो सकता है, आपका फिजिकल स्ट्रेस हो सकता है, आपका हार्मोनल चेंजेस हो सकता है। बहुत बार जो है फीमेल में जो है ओरल कंट्रासेप्टिव का भी एक स्टार्ट करना भी एक रीज़न है, या जो है वो अदर कोई हार्मोनल चल रहा है, या कई बार हाइपोथायरॉयडिज्म की जो कंडीशन है उसके कारण भी जो आपका जो सडन मैसिव जो है लॉस होता है वो भी एक हेयर लॉस का रीज़न है। दोस्तों ये जो दोनों कंडीशन है, आपका जो एनागेन इफ्लूवियम है और जो टीलागेन जेन इफ्लूवियम, जो दोनों कंडीशन है, ये कंडीशन बेसिकली जो है वो सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन होती हैं और इनमें ये रिवर्सिबल हियरिंग लॉस होता है। अपने आप बालों का वापस एक जब आपका स्ट्रेस और वो जो है उसका कारण ख़त्म होता है तो वापस आ जाता है। आ, तीसरा है दोस्तों एक जिसमें आपके स्कैल्प पे, आपकी जो है सिर पे आपको कुछ पैच ऑफ हेयर लॉस, कुछ राउंडेड शेप में या ओवल शेप में जगह जगह पैच ऑफ हियरिंग लॉस है, हियरिंग फॉल जो है आपका होता है, तो उसको हम बोलते हैं एलोपीशिया एरिएटा। दोस्तों ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन होती है और ये जो कंडीशन है ये भी क्या है कि इसको भी ठीक किया जाता है।
फोर्थ जो है, जो हेयर फॉल का जो रीजन है वह एंड्रोजेनिक एलोपीशिया। जो दोस्तों ट्रेडिशनल जिसमें क्या है आपका जो हेयरिंग लॉस है, आपका जो हेयर फॉल है वो पैटर्न हेयर में, यानी आपका जो आगे का और जो है यहाँ पीछे का, ये जो आपका जो बालों का जो झड़ना है जिसको फ्रंटल बाल्डनेस और जो है टेम्पोरल बाल्डनेस जो आपकी, तो इसको जो हेयर लॉस है ये है आपका एंड्रोजेनिक एलोपीशिया, जिसका कारण है अपनी बॉडी में पाए जाने वाला टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है जब डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन हार्मोन में कन्वर्ट हो जाता है एक एंजाइम के द्वारा, तो उसको हम जो है वो एंड्रोजेनिक एलोपीशिया बोलते हैं।